अब देखो यार अगर तुम लोगों ने अभी तक एग सुन नहीं देखा है तो गाईज मैं तुम लोगों को बता दू आज एग डब्यू डाइनमाइट ग्रैंड स्लैम के मेन इविंट के ऊपर हमें यहाँ पर एग डब्यू का वाट टाइटल ऑन दा लाइन देखने को मिल जहाँ पर एग डब्यू के वर्ट शेंपियन एम जेफ एग डब्यू का वर्ट शेंपिसरीब समुआ जो के खिलाट डिफेंड करते गएं और आज इन दोनों के मैश के ओपनिंग के ऊपर एडम कोल एम जेफ के साथ रिंग साइड एरिया पर नहीं होते गएं क्योंकि मैश के ओपनिंग के ऊपर ही समुआ जो के बूटल शॉप शॉप के बाद समुआ जो आज इस मैश के अंदर एम जेफ को रिंग साइड एरिया के ऊपर एक बूटल सूपलेस देते गएं जिसके बाद कि समुआ जो रिंग साइड एरिया पर टेवल लगा की एम जेफ को टे इनमाइट डैमेंड रिंग का यूज करके मैच को जीतने की कोसिस करते गए बड़ गाईश समोवा जो काउंटर करते हुए MJF के उपर काकीना क्लश लगाते गए और गाईश समोवा जो मैच को जीतने ही वाले होते गए तब ही यहाँ पर एडम कोल रिंग सेड एरिया पर आ जाते गए जहाँ पर एडम कोल रिंग सेड एरिया पर आके रेफरी को डिश्टेट कर देते गए और इसी चीज का फाइदा उठा के MJF यहाँ पर Samoa चेंज से पूरी तरह से चोकाउट कर देते गए और Adam Cole के इंटरफिरेंस के वजह से आज AEW के Grand Slam के मेन इवेंट के उपर MJF ने Samoa जो को बीट कर दिया है और MJF ने रिटेन कर लिया है AEW का Watch Championship